रात का समय था चारों और घुप अधेरा चाया हुआ था केवल एक ही कमरा प्रकाशित था वहां चार मुंबतियां जल नहीं थी चारों मुंबतियां एकांदेख आपस में बाते करने लगी पहली मुंबति बोली मैं शान्ती हूँ जब मैं इस दुनिया को देखती हूँ तो बहुत तुकी होती हूँ चारों और आपा धापी लूट खसोट और हिंसा का बोलबाला है ऐसे में यहां रहना बहुत मुश्किल है मैं अब यहां और नहीं रह सकती इतना कहकर मुंबतिया बुच गई दूसरी मुंबतिया भी अपने मन की बात कहने लगी मैं विश्वास ह मुझे लगता है कि जूट दोखा फरेब वेमानी मेरा वजूद खत्म करते जा रहे हैं यह जगह अब मेरे लायक नहीं रही मैं भी जा रही हूँ इतना कहकर दूसरी मुंबतिया भी बुच गई तीसरी मुंबतिया भी दुखी थी वो बोली मैं प्रेम हूँ मैं हर किसी के पास मेरे लिए वक्त नहीं बचा स्वार्थ और नफरत का भाव मेरा स्थान लेता जा रहा है लोगों के मन में अपनों के प्रती भी प्रेम भावना नहीं बची अब यह सहना मेरे बस की बात नहीं मेरे लिए जाना ही ठीक होगा कहकर तीसरी मुंबति भी बुच गई तीस मन से वो बोला इस तरह बीच में ही मेरे जीवन में अधेरा कर कैसे जा सकती हो तुम तुम्हें तो अन तक पूरा जलना था लेकिन तुमने मेरा साथ छोड़ दिया अब मैं क्या करूंगा बालक की बात सुन चोथी मुंबति बोली घाबराओ नहीं बालक मैं आशा हूँ औ और मैं तुम्हारे साथ हूँ जब तक मैं जल रही हूँ तुम मेरी लौ से दूसरी मुंबतियों को जला सकते हो चोथी मुंबति की बात सुनकर बालक का धाड़स बढ़ गया उसने आशा के साथ शांती विश्वास और प्रेम को पुना प्रकाशित कर लिया जीवन में समय एकसा नहीं रहता कभी उज्वाला रहता है तो कभी अधेरा जब जीवन में अंधकार आए मन अशांत हो जाए विश्वास डगमगाने लगे और दुनिया पराई लगने लगे तव आशा का दीपक झला लेना जिवन में कभी अधेरा नहीं हो सकता आशा के बल पर जीवन म सब कुछ पाये जा सकता है इसलिए आशा का साथ कभी ना छोड़ें थैंक्यो